नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको एक कथा सुनाने वाली हूँ जिसका नाम है तेनाली रमन। ए, मेरे पास अंग्रेज़ी का अंग्रेज़ी का पुस्तक है, पर मैं आपको पहला चैप्टर ना हिंदी में सुनाने वाली हूँ। अगर और अगर आपको यही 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 कथा आपको अगर अंग्रेज़ी में सुननी हो तो मैंने लिंक दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे देख सकते हो। तो ठीक है, शुरू करते हैं आज की कहानी। एक दक्षिण भारत में एक छोटा सा गांव था जिसका नाम था तेनाली, और उस गांव में एक छोटा सा बच्चा, छोटा सा ब्राह्मण ब्राह्मण बच्चा रहता था जिसका नाम था रमन। और एक दिन वो जा रहा था और वहीं से ही एक साधु भी जा रहे थे, तो उन्होंने रमन को देखा और उन्हें रमन पसंद आ गया। और फिर वो उन रमन के पास जाकर बोले कि अम, कुछ तो भी मंत्र उनके रमन के कान में उन्होंने बोला और फिर बोला कि कि अभी तुम ये मंत्र जो मैंने तुम्हें बोला है वो अम, अम, काली काली माता के मंदिर में जाकर रात को ये तीस लाख बार बोलो और वो तुम्हारे सामने आ जाएगी। और फिर तुम, और फिर रमन ने पूछा, फिर क्या, फिर मैं क्या करूं, उसके बाद मैं क्या करूं, वैसे ही उन रमन को पूछना था। और फिर साधु ने बोला कि अगर अगर तुम तीस लाख बार ये मंत्र बोलोगे तो आ, आ, वो देवी तुम्हारे सामने आ जाएगी और फिर तुम उन्हें कुछ भी पूछ सकते हो, मतलब किस आ, किस किसी चीज़ के लिए भी, मतलब कुछ भी कुछ भी पूछ सकते हो, मतलब किसके लिए भी, जो भी। तो तो फिर वो पता है, और फिर रमन रमन बोलने ही वाला था कि कि साधु ने बोला, पर अम, मतलब वो बोल रहे थे कि अगर तुम उन्हें देखकर डर जाओगे तो नहीं, अगर तुम नहीं डरोगे फिर ही तुम कुछ किस चीज़ के लिए आ, किसी चीज़ के लिए मांग मतलब पूछ सकते हो। तो फिर रमन घर गए, रमन घर गया और फिर नहा धोकर और फिर वो रात को उनके काली माता के मंदिर में जाकर तीस लाख बार वो मंत्र बोलने लगा। और फिर जैसे ही वो मंत्र उसे उसने बोलकर ख़त्म कर दिया और वैसे ही वो काली माता उन उसके सामने आ गई। पर जैसे ही उसने काली माता को देखा वो हंसने लगा, ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। पर पर काली माता थोड़ी देर के बाद गुस्सा हो गई तो तो उन्होंने तो एक श्राप दे दिया। वो वो बोल रही थी कि अभी मैं तुम्हें एक श्राप देती हूँ कि तुम तुम्हें, तुम्हारी तरफ़ देखकर लोग हमेशा हमेशा के लिए हँसते रहेंगे। पर पर रमन रमन को रमन को तो फिर भी हँसी आ रही थी तो इसलिए वो तब भी बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। फिर काली माता थोड़ी देर बाद पूछ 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 लिया उन्होंने फिर से फिर से पूछ लिया मतलब क्या पूछा कि मैंने तुम्हें श्राप दे दिया है, फिर भी तुम क्यों हंस रहे हो? तो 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 रमन बोल रमन बोला कि कि हम हम इंसान हैं और हमारे हमारे पास तो एक ही सर और एक ही नाक होती है, पर जब हमें जब हमें सर्दी हो जाती है तो अब हमें कितनी परेशानियाँ उठानी पड़ती है। पर आप तो एक ब, आ, मतलब देवी है मतलब मतलब काली काली माता है और आपके तो एक हज़ार सिर है। तो आप क्या करते हो? जब आ, मतलब जब आपको जब आपको सर्दी हो जाएगी तब आप क्या करोगे? तो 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 काली माता है ना उन्हें भी उन्हें भी खुशी होने लगी मतलब मतलब थोड़ी सी हंसने लगी वो। उन्हें भी लगा अरे क्या है ये? कितना मतलब कितना बुद्धिमान है ये लड़का। और फिर वो बोली कि तुम्हें तुम बहुत बुद्धिमान हो तुम्हारे पास बहुत बुद्धि है पर अब मैंने तो तुम्हें श्राप दे दिया है अब तो मैं उसे वापस नहीं ले सकती पर मैं उसे अच्छा कर सकती हूँ तुम्हें एक आशीर्वाद दे सकती हूँ। और फिर रमन को उसने आ, उन्होंने आशीर्वाद दिया और बोला कि तुम आ, मतलब मतलब आ, राजा के दरबार में ना एक मतलब तुम राजा के दरबार में ना ऐसे पैसे कमाओगे मतलब वहाँ पे काम करके तुम बहुत पैसे कमाओगे, ठीक है? और फिर वो बोली वैसे ही जैसे उन्होंने उन्हें आशीर्वाद दिया ना, वैसे ही बड़े होकर तेनाली रमन वहीं पे काम करने लगे मतलब राजा के दरबार में ही काम करने लगे। मतलब देखो, जैसे ही उन्होंने बोला जैसे ही उन्होंने आशीर्वाद दिया, वैसा ही तेनाली रमन के साथ हुआ जब वो बड़े हुए। और और वैसे ही होता है। ठीक है, अभी अभी मैं फिर से बताती हूँ कि अगर आपको यही यही कथा अगर आपको अंग्रेज़ी में सुननी हो तो आप आ, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगी वो वहाँ पे जाकर आप देख सकते हो। बाय।